आपकी तमाम टीम का दन्यबाद लगातार आप दो तिन मेना से आप आंदूलन कर रहे हैं जगा जगा भासन दे रहे थे हैं आई साधी गर में घूम भी रहे हैं साधी का क्या इरादा है अच्छ एक बात बताए मनुस्षिक समाजिक प्राणी होता है क्या वो समाज में आना साधी का बिलान है क्या?inen फिलाल शादी का प्लान नहीं है इसिलिए क्योंकि मान के चलिए बुरा समय अभी करांती में भीतरा है कोई रात ऐसा नहीं है कि देड़ दो बजे घर इंटरी होती है आप देख सकते हैं अभी लाइब भी आते हैं तो दो बजे घर आना अईसी परिष्टिती में बिवाह के बारे में सोचना सायद किसी के साथ नायन साफी होगी यानि समय नहीं मिल पाता है तो फिलाल भी पूरी तरह से जारकरण अंदोलन के बारे में सोच रहे हैं जारकरण के लोगों को हाग अधिकार कैसे मिले इस पर बात करेंगे पंचायद चुनाओ का घोसना हो गिया आप पहले बोले थे हैं कि हम पंचायद चुनाओ में जिला परिष्ट का तयारी चुनाओ लड़ेंगे लेकिन अभी तक आप कुछ बोले ने इसका मतलब है 24 का तयारी कर रहे हैं देखें पत्रकार लोग तो खेर उनका रहता है कि युए लोग घुमा फिरा के बहुत पूछते हैं आप भी अब बहुत घुमाने फिराने लगे हैं 24 का तयारी हम बिल्कुल नहीं हम तयारी करने हैं सरकार को ब्यक्फुट में लाकर जारखन के हित में कानून कैसे बने कारण है कि राज को नई आधार सिला दिजे राज में राज के लोगों को अधिकारी बनाई है इन्हें प्रमोशन कीजे इन्हें दाईतू दीजे यह सिर्फ और सिर्फ कारण यही है कि हम बाहर राज के आईएस आईपियस मंत्रियों के साथ सठके रहते हैं और सारी इनके जानकारिया उनके पास रहती है और समय पर वो अपना रूप दिखा ही देते हैं तो इसलिए जाराज का भला और यहां के लोगों का भला तभी होगा जब यहां के स्टूडेंट यहां के रियात यहां के मुल नयवासी, उनके हग अधिकार को सुरक्षित किया जाएगा दूसरी बात ये भी दोसी हैं मंत्री हमारे भी दोसी हैं जब आप में बुद्धी जी भी आप हैं नहीं आपको जानकारी हैं नहीं तो काहे फसने का काम करते हैं तो इसके लिए केंदर भी दोसी है कि केंदर में जो है केंदर की जो भी प्लैनिंग चल रही है वो अपनी सरकार बनाने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है तो दोसी दोनों है केंदर की सरकार तो खेर वे तिग्रम बाज है लेकिन राज के सरकार जो अपने उनों शहरों को च कहीं सांतिप्री हैं कहीं अम्विद्गरबादी हैं कहीं आजाद को मानते हैं कहीं भगत स्रीम को मानते हैं तो कहीं हर तरह से कमिनेशन हैं क्योंकि हमें गयोते हैं चारों तरफ से गुमते हैं चारों तरफ की बातों को रखते हैं क्योंकि मेरा मकसद है कि सभी लोग अधिका मिलेगा नहीं मिलेगा तो फिर मेरे राज्म सब को अधिकार की उए0 उसा है और मार्क की से बिचारी तो गलत भी नहीं है वह ऐसे समाज की कल्पणा करते हैं जहां कि हो जयादा उलावा था तो यदि हम एजैंट हैं तो उसे मिटिंग में बुलाया क्यों गया था सिधा सफंडा समझे ये लोग कुछ लोग हैं जो अबसर का लाव लेने के लिए निकले हैं होसके गितादी महरा हैं पीछे से कोई और उनको फॉर्स करके बुलवा रहा है तो वे लोग जानवाई शमीती जिसका अभी अधियर सच्चिव और संडख्षक बनी वहां हम कोई बुलावा था यदि हम उस मिटिंग में चले जाते हैं तो हम नुनु बाबू सोना मोती हिरा हमको लोग कहते हैं लेकिन हम नहीं गया तो गुड़ बॉइस सब लोग चाहते हैं कि हम उन कोदर के प्रोग्राम में हम लोग साथ हैं तब उनको कोई तकलीव नहीं हुआ तो इसलिए गितादी की यह फोर से या फिर नीजी मामला है लेकिन जो भी है यह बेतुका है इसमें कोई आधार नहीं है और यह सिर्फ और सिर्फ एक दिख भरमित करने का प्रियास है क्योंक ना कहीं तमाम जो पॉल्टिकल परसन पॉल्टिकल चेहरे रहे हैं जिन्होंने अब तक जारखन में रूल किया है उनके पाउं खिसकने का कारी हुआ है और दूसरी बात गीत यह जो मामला आया सामने यह मामला उस समया जब मेरा एक साथी जो मेरे साथ रहता है उसका फोट अब बहुत सारे बच्चे आये हैं तो फोटो किचानी क्वास सब की होती है कि कोई अगर लीडर आया अभी रुख जाए अभी बहुत सारे चीज़ दिखा रहे हैं यह वह फोटो बायल वातर ढूलू मातों के साथ वही लड़का है यह है डॉक्टर अजय कुमार कॉंग्र तो इसका मतलब सीधा है वह एक यूत है इसका मतलब सीधा है वो इदका वुग सब की मतलब के साथ वाइरından वान कीसिएactor है तो क्या हम ऑप पार्टी में है या फिर किसी नेता संभंद कर रिष्टा तोड़ देंगे अगर आफ ही को हम कहीं एक दिन कोलेज आप ड्रॉप करते हैं कि सवाल सत्ता से क्या जाता है जगनात महतों सत्ता में मंत्री हुए हैं हम सवाल उनसे करेंगे और नहीं तो फिर बवाल करेंगे यानि जिनको आगर हम जिताए हैं तो हराने का भी काम करेंगे